नमस्कार सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो भी गर्भवती महिला है या फिर स्तनपान कराने वाली महिला है, उनका कोविड का टीका अगर उन्होंने ले लिया है तो उनका रजिस्ट्रेशन पोषण ट्रैकर ऐप में किस प्रकार से करेंगे और उनका डिटेल्स कैसे भरेंगे, तो आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो आप सभी लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और उससे पहले आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बेल नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर सेलेक्ट करें। तो जैसे कि आज मैं आपको टीकाकरण का डेट भरने के बारे में बताऊंगा। जो गर्भवती महिला एवं स्तनपान कराने वाली महिला जो covid-19 टीका है वो ले चुकी हैं तो उनका डेट कहाँ पे भरना है, और साथ ही साथ ये जो अपडेट आया हुआ है ये सभी बच्चों में भी ये अपडेट आ चुका है, यानी टीकाकरण का डेट, अ, सभी बच्चों में भी अपडेट कर दिया गया है। जब बच्चों का टीकाकरण होगा तो उनको पोषण ट्रैकर ऐप में उनका रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो चलिए पहले जो बच्चों वाली कैटेगरी है उसको ओपन करके देखते हैं कि इनका टीकाकरण का डेट कहाँ पे अपडेट किया गया है। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग आंगनबाड़ी सेविका हैं और जो सलाह आप लोग दे रहे हैं, जैसे कि गर्भवती महिला या स्तनपान कराने वाली महिला को, तो उनसे आप लोग बोलिएगा कि आप लोग टीकाकरण, अ, किसी भी क्षेत्र में ना कराएं। जो टीकाकरण, अ, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में दिया जा रहा है वहां पर डॉक्टरों की सलाह लेने के बाद ही आप लोग टीकाकरण कराएं। तो किसी भी बच्चों का मॉड्यूल ओपन करेंगे, जैसे कि यहाँ पे 0 से 6 महीने के जो बच्चे हैं उनका कैटेगरी ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद, अ, देख सकते हैं यहाँ पे 3 डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे टीकाकरण का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिलेक्ट करने के बाद आप लोग यहाँ पे जो बच्चों का टीकाकरण होता है उन्हीं के बीच में एक covid-19 का टीका का अपडेट आ चुका है, यानी कि जब बच्चों का covid-19 टीकाकरण होगा तो उसका रजिस्ट्रेशन आपको इस पोषण ट्रैकर ऐप में करना होगा। तो इसी प्रकार से आप लोग बच्चों का भी रजिस्ट्रेशन करेंगे जब उनका टीकाकरण किया जाएगा। तो जैसे कि अभी जो टीकाकरण हो रहा है वो सिर्फ 18 प्लस लोगों को दिया जा रहा है। तो इसके लिए जो गर्भवती महिला एवं स्तनपान कराने वाली महिला की कैटेगरी दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जिस लाभार्थी ने टीका ले लिया है उसके 3 डॉट पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद सबसे नीचे टीकाकरण का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कोविड का टीका का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे बॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे कैलेंडर खुल के आ जाएगा। आने के बाद जिस दिन, जिस तारीख को उस लाभार्थी ने टीका लिया है covid-19 का, तो उसका यहाँ से डेट सिलेक्ट कर लेना है। कोई भी डेट हो आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस लाभार्थी का टीकाकरण का डेट ऐड हो जाएगा। तो अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पे किसी भी लाभार्थी का टीकाकरण की तिथि नहीं डाल रहा हूँ, क्योंकि जो लाभार्थी है अभी तक उन्होंने टीकाकरण नहीं किया है, यानी उनको टीकाकरण नहीं मिला है, इसलिए मैं यहाँ पे सबमिट करके नहीं दिखा रहा हूँ। आप लोग सबमिट करेंगे तो सिंपली यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। तो इसी प्रकार से बारी बारी जितने भी लाभार्थी हैं उनका टीकाकरण, उनको कोविड का टीका मिलते जाएगा। आपको उनसे पूछ के, उनका डेट पूछ के यहाँ ऐड कर देना है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने सभी आंगनबाड़ी ग्रुप में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद। मिलते हैं अगले वीडियो में।